मुझे लड़की बनना है, मुझे लड़की बनना है, ये कहना एक ऐसे लड़के का है जो काफी मुद्दतों के बाद अपने घर में बेटे के रूप में जन्म लेकर घर को खुशियों से भर देता है, लेकिन अब अचानक ही वो लड़की बनने का जिद कर बैठा है। मामला पटना का है, जहां तीन बेटी के बाद घर में एक बेटा पैदा होता है, लेकिन बचपन से ही वो कभी फ्रॉक पहनता है तो कभी बिंदी लगाता है और घर वाले इसे नॉर्मल बिहेवियर समझकर उसे टालते नहीं हैं। जो मन में आए लड़के के उसे करने देते हैं। लेकिन अब जाकर वो लड़का लड़की बनने की जिद कर बैठा है तो घर में हंगामा मच गया है। आखिर क्यों लड़का अचानक से लड़की, लड़के से लड़की बनना चाह रहा है, आपको आगे खबर में हम बताएंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि घर वाले और डॉक्टर इस बीमारी को क्या नाम दे रहे हैं, ये आपको अच्छी तरीके से समझाएंगे। और साथ ही एक और खबर बताएंगे जहां लड़की लड़का बनने की जिद करने के चक्कर में वो घर में गाली गलौज कर रही है, मारपीट कर रही है। तो क्या है पूरा मामला, आगे खबर में विस्तार से आपको बताते हैं। मगर उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। सोचिए, जब बच्चा जन्म लेता है तो घर में खूब खुशियां मनाई जाती है, फर्क नहीं पड़ता लड़का है या लड़की, बचपन से उसे बिना किसी भेदभाव रोक टोक के रखा जाता है। यहाँ तक कि कई लोग तो अपने बेटे को बेटियों की तरह सजाकर, उसे फ्रॉक पहनाकर, बिंदी लगाकर, उसे छुपाकर लोगों से बचपन में रखना चाहते हैं। लेकिन जब लड़का बड़ा होता है और लड़की बनने की जिद कर बैठता है तो लोगों को परेशानी होने लगती है, घर में आफत आ जाती है। और अब वही आफत आई है पटना के रहने वाले एक परिवार में, जहां तीन बेटियों के बाद घर में एक लौता बेटा हुआ और अब जब वो 19 साल का हो गया है तो मेडिकल की पढ़ाई एक तरफ कर रहा है और दूसरी ओर उसे लड़की बनने का शौक चढ़ा है। जी हाँ, शौक ऐसा है कि वो जिद कर बैठा है कि लड़का रहेगा ही नहीं, उसे रहना है तो लड़की रहना है, उसके शरीर में लड़कियों जैसे बदलाव हो रहे हैं, ऐसा उस लड़के का कहना है। उसने अपनी माँ से कह दिया है कि अब मुझे लड़की बनना है, मैं लड़का नहीं रह सकता। माँ डांटती रही, लेकिन लड़का जिद पर अड़ा रहा कि अब वो लड़की की जिंदगी जीना चाहता है, उसे अपना लिंग परिवर्तन करवाना है। बेटे की जिद के आगे घर वालों ने हार मान लिया है और उसके बाद पटना से लेकर दिल्ली तक मेडिकल जांच करवाई गई, जिसमें ये रिपोर्ट सामने आई कि लड़के के शरीर में ना ही लड़कियों जैसे कोई बदलाव हो रहे हैं और ना ही उसके शरीर की बनावट लड़की जैसी है और ना ही उसके शरीर के हार्मोन्स में जो भी बदलाव होते हैं, जो भी लड़कियों के शरीर में हार्मोन्स होते हैं और जो लड़के के शरीर में होते हैं, तो उस लड़के के शरीर में लड़कियों वाले नहीं बल्कि लड़के वाले हार्मोन्स हैं। इसके बाद उसे समझाने की कोशिश की जा रही है कि ये बात उसके दिमाग में जो कुछ भी है वो गलत है, लड़का लड़की बनना चाहता है, उसको लड़की की जिंदगी जीने का हक है, ये सारी बातें झूठ है। लेकिन वो लड़का समझने को तैयार नहीं है। उसके बाद अब उसकी काउंसलिंग कराई जा रही है, कभी डॉक्टर लड़के से बात करके उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं तो कभी घर वाले। जी हाँ, लेकिन वो मानने को तैयार ही नहीं है। उसके बाद घर वालों का कहना है कि बचपन से ही उसे लड़कियों के बीच रहना ज्यादा पसंद था उसको हम कभी फ्रॉक पहनाते थे, कभी बिंदी लगाते थे, कभी साड़ी पहनाते थे, जिससे उसका ये शौक बढ़ता चला गया। बच्चा होने की वजह से परिवार वालों ने उस पर कोई रोक टोक नहीं लगाई, इन चीजों पर ध्यान नहीं दिया। लेकिन अब जब वो 19 साल का हो गया है तो उसको सेक्स चेंज करवाना है। जी हाँ, उसको अपनी लिंग परिवर्तन करवानी है। लेकिन जब रिपोर्ट सामने आई है मेडिकल जांच में तो ये बात साफ हो गया है कि उसके अंदर लड़कियों जैसे हार्मोन्स नहीं है। बाकी डॉक्टर की माने तो उनका कहना है कि लड़के की काउंसलिंग की जा रही है, उसको ये बताया जा रहा है कि तुम लड़की नहीं बन सकते, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं है। उसको समझाया जा रहा है कि तुम लड़के हो, लेकिन वो जिद पर आ रहा है कि उसे लड़की बनना है। लेकिन डॉक्टरों को उम्मीद है कि जल्द से जल्द वो समझ जाएगा और उसे मनाने की फिलहाल कोशिश की जा रही है ताकि वो मान जाए कि वो लड़का है। तो वहीं पटना के काउंसलिंग सेंटर से एक और मामला सामने आया है, जहां एक लड़की लड़का बनना चाहती है। जी हाँ, लड़के बनने की जिद में वो घर पर गाली गलौज कर रही है, अपनी गाल अपने बालों को वो लड़कों की तरह सजा कर रखती है, बॉयकॉट हेयर के साथ वो मर्दों वाली स्टाइल को अपनाकर पूरे घर को परेशान कर रही है और ऐसा व्यवहार करती है जैसे साबित हो जाए कि वो लड़की नहीं लड़का है और घर वाले उसका लिंग परिवर्तन करा दें। इन दोनों मामलों को देखते हुए डॉक्टर का कहना है कि ऐसे लोगों को काउंसलिंग की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये सारी बातें जो उनके दिमाग में आती है वो कहीं ना कहीं आजकल की फिल्मों से आ रही है, जिसमें लड़का को लड़के से प्यार हो जाता है, लड़की को लड़की से शादी करनी होती है। इन तरह इस तरह की फिल्में जो समाज के कल्चर को कहीं ना कहीं प्रभावित कर रही हैं। बाकी हम ये नहीं कहते हैं कि लड़के का लड़के से प्यार करना और लड़की का लड़की से शादी करना गलत है, लेकिन अगर कोई इंसान लड़का होकर जबरदस्ती खुद को लड़की बताता है और लड़की होकर जबरदस्ती खुद को लड़का बनाने की चाह में गाली गलौज करता है, ऐसी हरकतें करता है, तो उसे हम मन का भ्रम कहते हैं। और ऐसे में सोशल मीडिया, आजकल की फिल्म, ये सब ऐसे विचारों पर अपना प्रभाव छोड़कर अपना काम करने लग जा रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं, लेकिन लोग इस चक्कर में समाज को एक अलग ही विचारधारा पर ले जाने लगे हैं। बिहार में खासकर ऐसे मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, एक्सपर्ट्स की चिंता बढ़ गई है। आजकल की युवा पीढ़ी की सोच अगर ऐसी होगी तो फिर आने वाला जनरेशन को वो कैसे संभाल पाएंगे। बाकी दोनों मामले में लड़के को लड़की बनना है, लड़की को लड़का बनना है, उनको समझाने की कोशिश की जा रही है। पटना काउंसलिंग सेंटर में इन दोनों को लेकर काउंसलिंग की जा रही है। बाकी इस मामले में आगे जो भी अपडेट आती है हम आपको बताएंगे और समाज को भी समझने की जरूरत है कि अपने बच्चों को समय दें, उनके साथ रहें और देखिए कि वो फिल्म कैसी फिल्म देख रहे हैं, उनके दिमाग पर उस फिल्म का क्या असर पड़ रहा है। परिवार को ध्यान देना पड़ेगा कि बच्चे फिल्म देखकर कितने देर उसके बारे में सोचते हैं, वो क्या सोचते हैं, उस फिल्म को वो किस तरीके से अपने जीवन में लाते हैं। उनको समझाना पड़ेगा कि असल जिंदगी फिल्मी दुनिया से काफी अलग होती है। बाकी इस मामले में कोई भी अपडेट आती है तो आपको बताएंगे। आप अपने विचार बताइए इस पूरी खबर को लेकर, कमेंट बॉक्स में वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।